स्वागत थे आपका अपना चैनल स्टेडिमेट नमबर वन पर आज हम यह मेरा ट्रेग्नोमेटिक फॉंसन का दूसरा पार्ट का वीडियो है जिसमें मैं आपको बताने की पोसिस कर रहा हूं कि इन्भर्स जो चेप्टर है उसमें बहुत सारे फर्मूला आते हैं जो काफी का प्रादा है इसको लिए मैं कोडिंग कर दिया हूं तो इसको कोडिंग में दीज करके दिया हूं उसमें आपको a b c की तीव गुरूप में बता दिया है इसको मैं चौथे गुरूप बता रहा हूं तो आप प्ली जिसको पहले वो वीडियो को देखिए तब यह दिखिए गात काफी मज़ाएगा तो आएए देखिए इस तरीका से 10 इंवर्स एकस माइनस टैण इंवर्स एक्स माइनस टैन इंवर्स आए ब्याइब रहता है यह आपको कुछ समय के लिए याद करना है, जब सवाल बनेगा तो सारी चीज के लिए हो जाएंगे, याद करना पड़ेगा, जब तक याद नहीं होगा, आपसे question बनाने में काफी दिकत आ सकता है, प्लिज क्रम से इसको याद कर लिए, याद करने पर भलाई है, sine inverse x plus sine inverse y होता है, 1-y square plus y into 1-x square ध्यान दिजेगा, यह माइनस में है, तो यही चीज से में लिखागया, बस यहाँ पर सलाइस है तो माइनस एतो माइनस दीक है इसलिए कि याद ओगगा दूसरा याद हो जाएगा बस माइनस लगा देना है एक बर एक simany को पहले लिख देना है याद करने का ट्रिक है अकर एक बर माइनस हो तो बस x इन्टो आई माइने से तो प्लस करें कॉस में उल्टा चलता है एक बार x का लिखिए एक बार y का लिखिए तो इस तरीका से आप इन फर्मुला को काफी ध्यान से देखा सीखा इसी तरह से एक मेरा और वीडियो का पार्ट होगा उसको भी देखिएगा बहुत दो धन्यवाद